नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Kalam study में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे p.v. Sindhu से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, सभी महत्वपूर्ण प्रश्न हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा जरूर देखें तथा नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा। दोस्तों p.v. Sindhu हाल ही में चर्चा में क्यों है? हाल ही में चर्चा में इसलिए है कि इन्होंने हाल ही में BWF वर्ल्ड चैंपियनशिप का में Gold मैडल जीता है और ऐसा करने वाली वह पहली भारतीय बन गई हैं। तो ये भारत के लिए बहुत ही गर्व की बात है। p.v. Sindhu को Kalam Study की तरफ से बहुत बहुत हार्दिक बधाई। अब हम चर्चा करते हैं इनसे संबंधित जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं, इन्होंने पहले जो भी मेडल जीते हैं या इनके कोच कौन है या इन्हें कौन कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ऐसे सारे प्रश्न हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो में हमारे साथ आप शुरू से लेकर अंत तक बने रहें। वीडियो दोस्तों पसंद आए तो वीडियो का एक लाइक जरूर कर देना। सभी दोस्तों के साथ सभी Whatsapp ग्रुपों में आप इसे शेयर कर दें जिससे सभी तक यह जानकारी पहुंच पाए। दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन है, घंटे का निशान है, उस घंटे के निशान को भी जरूर दबा दें जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे। वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। तो पहला प्रश्न है, p.v. Sindhu का पूरा नाम क्या है? तो ये p.v. Sindhu नाम हमने सुना है, इसका पूरा नाम पूछ लिया जाए तो पूरा नाम है पुसरल्ला वेंकट सिंधु। तो पुसरल्ला वेंकट सिंधु इसका राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं, p.v. Sindhu का जन्म दोस्तों कब हुआ था? तो p.v. Sindhu का जन्म है ये 5 जुलाई उन्नीस सौ पिचानवे को हुआ था। तो p.v. Sindhu का जन्म कब हुआ? 5 जुलाई उन्नीस सौ पिचानवे को। दोस्तों आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए या अन्य और कोई जानकारी स्टडी से रिलेटेड चाहिए तो आपने हमारे Telegram ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, उस लिंक पर जाकर हमारे Telegram ग्रुप से आप जरूर जुड़ जाए, जहां पर आपको इस वीडियो की पीडीएफ फाइल भी मिल जाएगी। क्वेश्चन है दोस्तों, p.v. Sindhu ने 2019 की BWF विश्व चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता था या अभी हाल ही में जीता है? तो वह पदक जीता है दोस्तों स्वर्ण पदक यानी Gold मैडल जीता है। यह मेडल दोस्तों इस चैंपियनशिप में लगातार उनका तीसरा मेडल है और कुल पांचवा मेडल है। सिंधु ने किसी बड़े टूर्नामेंट में पहली बार Gold मैडल जीता है। उन्होंने दोस्तों जापान की नोजोमी ओकुहारा को 21-7 और 21-7 से एक तरफा मुकाबले में हराकर यह मुकाबला, यह मेडल अपने नाम में किया है। तो कौन सा मेडल जीता है? Gold मैडल जीता है। तो ऐसा करने वाली वह पहली भारतीय बन गई हैं। नेक्स्ट है, p.v. Sindhu को इस मुकाम तक पहुंचाने में मुख्य भूमिका जो कोच की रही है, तो उनके कोच का नाम क्या है? तो उनके दोस्तों लगातार 12-13 साल से जो कोच हैं उनका नाम है पुलेला गोपीचंद। तो पुलेला गोपीचंद उनके प्रमुख कोच रहे हैं। नेक्स्ट है, p.v. Sindhu एक विश्व वरीयता प्राप्त भारतीय महिला खिलाड़ी हैं। तो कौन से खेल में वो खेलती हैं? तो ये दोस्तों हो गया बैडमिंटन। तो बैडमिंटन की वह विश्व वरीयता प्राप्त भारतीय महिला खिलाड़ी है। अगला प्रश्न है, p.V. Sindhu ने ओलंपिक खेलों के महिला एकल बैडमिंटन में कौन सा पदक जीता था? तो p.V. Sindhu ने दोस्तों ओलंपिक खेलों के महिला एकल बैडमिंटन में पदक जीता है, वह पदक जीता है कांस्य पदक। तो ये क्वेश्चन दोस्तों आपको ध्यान से देखनी है क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चनों में उन्होंने कांस्य पदक ही जीता है। नेक्स्ट है, p.V. Sindhu भारत की रिक्त स्थान नेशनल चैंपियन भी रह चुकी हैं। तो p.V. Sindhu भारत की पहली नेशनल चैंपियन भी रह चुकी हैं। अगला है दोस्तों, p.V. Sindhu का जन्म इनमें से किस स्थान पर हुआ था? तो p.V. Sindhu का जन्म दोस्तों हुआ था हैदराबाद में, तो हैदराबाद इसका राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न है दोस्तों, p.V. Sindhu के माता पिता इनमें से किस खेल से संबंधित खिलाड़ी थे? तो p.V. Sindhu के माता पिता हैं वह भी दोस्तों वॉलीबॉल के प्लेयर रह चुके हैं, तो वह किस खेल से संबंधित थे? वॉलीबॉल से संबंधित। अगला प्रश्न है, p.V. Sindhu ने किस वर्ष चीन ओपन का खिताब जीता था? तो 2016 में p.V. Sindhu ने चीन ओपन का खिताब अपने नाम में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, p.V. Sindhu के पिता पीवी रमन जी को भारत सरकार ने किस वर्ष अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो p.V. Sindhu के पिता पीवी रमन को दोस्तों भारत सरकार ने सन 2000 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया था। अगला प्रश्न देखते हैं, p.V. Sindhu ने कितने साल की उम्र में ही बैडमिंटन खेलना शुरू कर दिया था? तो उन्होंने दोस्तों मात्र 8 साल की उम्र से ही बैडमिंटन खेलना शुरू कर दिया था, इसीलिए अब तक इस मुकाम पर है। तो सभी बच्चों को बैडमिंटन आप जरूर खेलना चाहिए, अन्य किसी खेल में जिसमें इंटरेस्ट हो वह खेलना चाहिए। नेक्स्ट है, p.V. Sindhu ने 2011 के कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स में गर्ल्स सिंगल्स में कौन सा पदक जीता था? तो ये दोस्तों स्वर्ण पदक, Gold मैडल 2011 कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स में जीता था। नेक्स्ट है, p.V. Sindhu ने 2011 के एशियाई जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप के गर्ल्स सिंगल्स में कौन सा पदक जीता था? तो 2011 का जो एशियाई जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप हुआ था उसमें दोस्तों कांस्य पदक अपने नाम में किया था। वहीं 2011 के एशियाई जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप में जो मिश्रित टीम हुई थी उसमें दोस्तों कौन सा जीता था? उसी में भी कांस्य पदक अपने नाम में किया था। अगला प्रश्न है, p.V. Sindhu ने 2012 के एशियाई जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप के गर्ल्स सिंगल्स में कौन सा पदक जीता था? तो 2012 में दोस्तों उन्होंने Gold मैडल जीता था। वहीं दोस्तों आगे बात करें हम, p.V. Sindhu ने 2016 के दक्षिण एशियाई खेल के महिला एकल में कौन सा पदक अपने नाम किया था? तो 2016 के जो एशियाई खेल महिला एकल में उन्होंने रजत पदक अपने नाम में किया था। अगला प्रश्न देखते हैं, p.V. Sindhu ने 2014 के एशियाई चैंपियनशिप के महिला एकल में कौन सा पदक जीता था? तो इसमें दोस्तों कांस्य पदक अपने नाम में किया था। नेक्स्ट देखते हैं, P.V. Sindhu ने 2014 के कॉमनवेल्थ खेल के महिला टीम में कौन सा पदक जीता? तो p.V. Sindhu ने दोस्तों 2014 के जो कॉमनवेल्थ खेल हुए थे उसमें कांस्य पदक अपने नाम में किया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, p. v. Sindhu ने 2014 के जो उबर कप हुआ था, उबर कप नई दिल्ली में हुआ था, उसका पदक कौन सा मेडल उन्होंने जीता था? तो उसमें भी दोस्तों उन्होंने कांस्य पदक अपने नाम में किया था। अगला प्रश्न है, p. V. Sindhu ने 2016 के उबर कप कुंसन में कौन सा पदक जीता? इसमें भी उन्होंने कांस्य पदक अपने नाम में किया था। नेक्स्ट है दोस्तों, p. V. Sindhu ने 2013 के विश्व चैंपियनशिप के महिला एकल में कौन सा पदक जीता था? तो 2014 में जो विश्व चैंपियनशिप हुई थी उसमें उन्होंने कांस्य पदक अपने नाम में किया था। तो ये आप इसको रिपीट भी देख सकते हैं, इसका कोई भी चार्ज नहीं है। नेक्स्ट है, p. V. Sindhu ने 2014 के विश्व चैंपियनशिप के महिला एकल में कौन सा पदक जीता था? इसमें भी दोस्तों उन्होंने कांस्य पदक अपने नाम में किया था। तो बहुत सारे कांस्य पदक हैं वह p. V. Sindhu ने जीत रखे हैं, अभी Gold मैडल उनको मिला है। नेक्स्ट है, p. V. Sindhu ने 2016 के रियो ओलंपिक खेल के महिला एकल में कौन सा पदक जीता था? इसमें दोस्तों उन्होंने रजत पदक अपने नाम में किया था। अगला प्रश्न देखते हैं, p. V. Sindhu ने दोस्तों दो हज़ार नौ, दो हज़ार नौ के सब जूनियर एशियाई बैडमिंटन चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता? तो ये दोस्तों कांस्य पदक है वह अपने नाम में किया था। नेक्स्ट देखते हैं, p. V. Sindhu ने 2010 के Iran Fajr international badminton challenge के एकल वर्ग में कौन सा पदक अपने नाम किया था? तो वह रजत पदक अपने नाम में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, p. V. Sindhu ने दोस्तों 2013 के विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता था? तो दो हज़ार तेरह में वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप हुई थी, उसमें कांस्य पदक अपने नाम में किया था। नेक्स्ट है दोस्तों, p. V. Sindhu ने दो हज़ार तेरह के BWF विश्व चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता था? तो इसमें दोस्तों उन्होंने कांस्य पदक अपने नाम में किया था। आप सोच रहे होंगे क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, क्वेश्चन रिपीट नहीं हो रहे हैं, ये क्वेश्चन सारे अलग अलग हैं, तो इसमें कुछ टूर्नामेंटों के नाम अलग होंगे, तो आप इसको ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ आएगा। नेक्स्ट है, p. V. Sindhu को भारतीय बैडमिंटन समिति की ओर से किस वर्ष मकाऊ ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप में जीतने के लिए 10 लाख रुपए की राशि का पुरस्कार दिया गया था? तो ये 2015 में यह पुरस्कार दिया गया था। अगला है दोस्तों, p. V. Sindhu ने किस वर्ष भारतीय नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप जीती थी? तो ये जीती थी 2013 में। अगला प्रश्न है, p. V. Sindhu को NDTV Indian of the year का खिताब किस वर्ष दिया गया था? तो p. V. Sindhu को दोस्तों NDTV Indian of the year का खिताब दिया गया था, यह 2014 में दिया गया था। नेक्स्ट है, भारत सरकार ने भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्मश्री से p. V. Sindhu को किस वर्ष सम्मानित किया गया था? तो 2015 में भारत सरकार ने p. V. Sindhu को पद्मश्री से सम्मानित किया था। अगला प्रश्न देखते हैं, p. V. Sindhu को दोस्तों किस वर्ष अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो इन्हें दोस्तों अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, वह किया गया था दो हज़ार तेरह में। तो अर्जुन पुरस्कार 2013 में p.V. Sindhu को दिया गया और उनके पिता को यह पुरस्कार सन 2000 में दिया गया था। तो ये दोस्तों p.V. Sindhu के बारे में हमने आपको जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वो सारी महत्वपूर्ण जानकारी आपको बता दी। आपको वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें, सभी दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर जरूर कर दें जिससे सभी तक ये वीडियो पहुंच पाए। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को भी आप जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।